जय हिंद दोस्तों, transport Gyan चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपके टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूं। आप लोगों के द्वारा पूर्ववत वीडियोस के कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा कमेंट्स पूछे गए कि हमें बताइए कि JCB चलाने के लिए, excavator चलाने के लिए कौन सा Driving Licence बनवाना चाहिए, इसके लिए क्या नियम शर्तें हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। और अगर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। ऐसे ही RTO and transport sector से रिलेटेड इस चैनल पर आपको जानकारी मिलती रहती है। एवं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इस वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक जरूर करिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, कंजूसी करते हैं, तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। आप लोगों के लाइक करने से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन, एनर्जी मिलती है आप तक नई नई वीडियोस, जानकारियाँ पहुँचाने के लिए। और ये वीडियो तो आप लोगों के टॉपिक पर है, यानी कि आप में से बहुत सारे व्यूअर्स ने इस टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए मुझे रिक्वेस्ट किया था, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो ये वीडियो शुरू से अंत तक देखना आपका कर्तव्य बनता है और शेयर भी जरूर करिएगा ताकि बहुत ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की शेयर करने से मदद मिलेगी, उनको भी जानकारी मिल जाएगी। आइए बताते हैं। देखिए जी, इंडिया में अगर आपको एक हैवी कैटेगरी में बात करते हैं, अगर ये जो लाइसेंस है ये हैवी कैटेगरी का ही बनता है, जैसे कि आपको पता होना चाहिए JCB यानी कि, और उसके अलावा excavator, दो चीज़ों का लाइसेंस जो है वो एक ही लाइसेंस बनता है। JCB excavator मशीन जो होती है लगभग सेम होती है, JCB थोड़ी सी छोटी होती है लेकिन excavator उससे थोड़ा सा बड़ा होता है, तो इसको ऑपरेट करने के लिए सेपरेट कैटेगरी का लाइसेंस बनता है। पूर्ववत में बहुत सारी वीडियोस में आपको जानकारी मिली है कि हैवी लाइसेंस से ही आप इन, इन JCB वगैरह चला सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके लिए सेपरेट कैटेगरी का लाइसेंस अब बना दिया गया है, इसके लिए अलग से लाइसेंस बनता है जिसका नाम है LDRXCV licence. जी हाँ, लोडर एंड excavator इसका नाम होता है। इसी लाइसेंस से आप JCB एवं excavator लोडर की गाड़ियों को आसानी से चला सकते हैं और इनसे आप ये जो लाइसेंस चला बनवाएंगे तो इससे आप अपने वहाँ पर किसी न किसी जॉब में भी इसको अटैच कर सकते हैं, अपने आप को इंगेज कर सकते हैं और उससे आपकी आवक भी हो सकती है, आपकी जॉब भी लग जाएगी। तो LDRXCV licence बहुत ही अच्छा लाइसेंस, इसको बनाकर आप ऑपरेटर बन सकते हैं JCB excavator लोडर कैटेगरी के वाहनों को चलाने के लिए। इसके लिए आपकी उम्र कम से कम जो है वो 20 वर्ष से ज़्यादा होनी चाहिए ऐसे वाहनों को चलाने के लिए, और पुराना हैवी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। LMV भी ट्रांस चले होगा तो भी चलेगा। तो ये डायरेक्ट लाइसेंस नहीं बनता है LDRXCV, ये ध्यान से सुनिए। 20 वर्ष से ज़्यादा, 21 वर्ष 22 वर्ष उम्र है तो बेहतर है। और ये लाइसेंस डायरेक्ट आप नहीं बनवा सकते हैं, जैसे कि दो पहिया चार पहिया का बनता है। इसके लिए आपके पास पहले से LMV ट्रांस या फिर हैवी लाइसेंस होना चाहिए, तब जाकर आप LDRXCV licence बना सकते हैं, यानी कि JCB और excavator चलाने के लिए। और इसके लिए मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो आठवीं पास है मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के हिसाब से। ठीक है, मैंने आपको सारी जानकारी दे दी। अब भी अगर कोई डाउट हो तो आप नीचे जाइए, कमेंट करके मुझसे पूछिए। ये मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी JCB excavator चलाने के लिए नियम शर्तें क्या है लाइसेंस बनाने की और कौन सा लाइसेंस बनता है। तो यहाँ तक वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक की वीडियो को शेयर नहीं किया, लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करके बेल आइकन ऑन कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।